Dear viewer, Manu Academy में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है और हमारा डिस्कशन होने वाला है राजस्थान के मोटर व्हीकल सब इंस्पेक्टर के प्रोविजनल कट ऑफ का। इसके पहले भी मैंने तीन से चार बार कट ऑफ डिस्कशन कर लिया हुआ है। मेरे जैसे और भी चैनल वाले होंगे जहाँ पे डिस्कशन होता रहता होगा, बार बार कर रहे हैं, पर ये लास्ट बार है, इसके बाद सीधा रिजल्ट आएगा। पर एक चीज़ ज़रूर कहूँगा कि ये जो है ना कट ऑफ, इसको देख के ना ही आपको सेलिब्रेट करना है और ना ही दुखी हो जाना है। ये कट ऑफ है कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ, वो जब मैं कट ऑफ डिस्कस करूंगा तो टर्म्स एंड कंडीशंस भी आपको बताऊंगा। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पे मेरा Telegram चैनल है, इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये ग्रुप है आपके डिस्कशन के लिए, यहाँ पे भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। चलिए अब Final cutoff डिस्कस कर लेते हैं। और यहाँ पे नज़र आ रहा है आपका कट ऑफ। अब स्क्रीनशॉट लेके फरार नहीं होना है, सुन लेना है भाई। पहला जो मैं टर्म्स एंड कंडीशन की बात कर रहा था वो यही है कि यहाँ पे ये कट ऑफ इस हिसाब से बनाया गया है कि हम ये एज्यूम करके चल रहे हैं कि जो थ्री टाइम लिस्ट बुलाई गई है उसमें से जो हमको जनरल में कैंडिडेट सेलेक्ट करने हैं, तो टॉप जो हम जनरल के कैंडिडेट सेलेक्ट कर रहे हैं, जितनी सीट है यहाँ पे, हम ये एज्यूम करके चल रहे हैं कि ये टॉप के जितने भी कैंडिडेट्स हैं सबका डॉक्यूमेंट प्रॉपर है। उसी तरीके से हम ईडब्ल्यूएस का भी एज्यूम करके चल रहे हैं, उसी तरीके से ओबीसी का, एमबीसी का, एसटी का, एससी का, फीमेल का, सबका यही एजम्पशन है कि जो लोग मेरिट में आ रहे हैं वो लोगों का डॉक्यूमेंट ठीक है। मैं ये एज्यूम के चल करके चल रहा हूँ कि कोई भी ऐसा बंदा जो मेरिट में आ सकता था पर उसके पास डॉक्यूमेंट नहीं था इसलिए बाहर हो गया, ऐसे कैंडिडेट को हम यहाँ एज्यूम नहीं कर रहे हैं क्योंकि ऐसे कैंडिडेट्स का डाटा हमारे पास नहीं है। तो पहला एजम्पशन यही है। अगर मेरिट में आते हुए लोगों के पास डॉक्यूमेंट्स वैलिड नहीं हुए, वे मेरिट लिस्ट से बाहर होते हैं, तो कट ऑफ डेफिनेटली थोड़ा कम जा सकता है। ये टर्म्स है, इन कंडीशंस हैं। अब अगर हम ये एजम्पशन के साथ आगे बढ़ें तो जो ओपन का कट ऑफ मैंने यहाँ पे मेंशन किया है 275 से 280 के बीच अगर आपका मार्क्स है तो मेरे हिसाब से आपका सिलेक्शन होना चाहिए। और अगर मैं खुद को रेट करूँ, अपने प्रेडिक्शन को रेट करूँ मेरे हिसाब से, तो इसको मैं रेट करूँगा फाइव स्टार में 4.5 स्टार। मैं ये मान के चलता हूँ कि इसके बीच ही रहने वाला है, मतलब 90% मुझे भरोसा है कि इसके बीच रहेगा, या 90% से ज़्यादा भी मान सकते हो आप कि इसके बीच रहेगा जनरल का कट ऑफ। ये मैंने मेरे लॉजिक के हिसाब से, मेरे लॉजिक के हिसाब से मतलब जितने लोगों से मेरा कम्युनिकेशन होता है, गूगल फॉर्म जितनी बार मैंने भरवाए हैं, सब चीज़ें मैंने देख के ये चीज़ प्रेडिक्ट किया है। प्रेडिक्शन है बट रैंडम नहीं है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मोस्ट प्रॉब्ली इसके बीच में रहेगा। ईडब्ल्यूएस का भी सेम कंडीशन है, मोस्ट प्रॉब्ली इसके बीच में रहेगा। ईडब्ल्यूएस के अगर आपके इतने के आसपास मार्क्स हैं तो आप सिलेक्शन उम्मीद कर सकते हो अगर आपके डॉक्यूमेंट प्रॉपर हैं तो।
ओबीसी में थोड़ा सा वेरिएशन मैं उम्मीद कर सकते हैं, मतलब उतना कॉन्फिडेंट जितना इन दोनों पे है उतना कॉन्फिडेंट आपके ओबीसी वाले कट ऑफ पे मैं कहूँगा कि नहीं है, पर हाँ ये भी मोस्ट प्रॉब्ली इसके आसपास रहने वाला है, पर हो सकता है यहाँ पे वेरिएशन हो। और ये वेरिएशन की बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि सपोज कर लीजिए कि यहाँ पे हम कुछ कैंडिडेट सेलेक्ट करने वाले हैं और एग्जाम्पल के लिए सपोज कर लीजिए, एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ कि जनरल के कैंडिडेट हैं। जनरल के कैंडिडेट में मैं एज्यूम कर लेता हूँ कि शुरू से लास्ट तक जो हमको मेरिट बनानी है, यहाँ पे जो मार्क्स दिए गए हैं बच्चों के, ये किसी के हैं 300 मार्क्स मान लीजिए, और किसी के हैं 299, किसी के हैं 298, किसी के हैं 297.5। तो यहाँ पे जो वेरिएशन है ना वो बहुत कम है। तो आप सोच के देखो कि अगर मान लीजिए कि दो चार बच्चे ऊपर नीचे होते हैं मगर मार्क्स में बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं आता है, पर जो जितना हम नीचे आते जाते हैं ना, ये कैटेगरी में जितना हम नीचे आते जाते हैं वहाँ पे मार्क्स का जो गैप है वो बहुत ज़्यादा है कि अगर एक लड़का इन हुआ तो 10 नंबर का डिफरेंस आ गया, एक लड़का आउट हुआ तो कट ऑफ 10 नंबर बढ़ गई। जैसे मान लीजिए कि जो कैटेगरी यहाँ पे नीचे मेंशन किया गया एस सी, एस टी और एम बी सी की जो कैटेगरी है बेसिकली उसमें जो मार्क्स का वेरिएशन है वो बड़ा सा रैंडम सा है। इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे जो इन आउट होगा बहुत डिफिकल्ट होगा प्रिडिक्ट करना कि कितने मार्क्स का वेरिएशन हो सकता है। मान लीजिए हमको चार कैंडिडेट सेलेक्ट करना है तो यहाँ पे जो मार्क्स होगा मान लीजिए कुछ ऐसे 280 है, फिर इसके बाद 275 है, फिर इसके बाद 260 है, फिर यहाँ पे आ गया 250 है, इस तरीके से मार्क्स हैं। अब आप सोच के देखो कि अगर इन चार को सेलेक्ट करना है तो कट ऑफ जाएगा 260 और सीधा एक को इन करना है तो कट ऑफ चला जाएगा 250। कितना वेरिएशन है, क्योंकि जो डेंसिटी है मार्क्स का ना वो तेजी से वेरी कर रही है। तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि जो ऊपर वाले हैं इवन इसको भी आप इंक्लूड कर सकते हैं, इसमें वेरिएशन के चांसेज बहुत कम है, या होगा भी तो बहुत कम मार्क्स का वेरिएशन होगा, पर यहाँ पे थोड़ा सा वेरिएशन आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे एक चीज़ मुझे दिखा, मैं क्या करूँ, जो मेरे पास डाटा है उसके हिसाब से मैंने बनाया है। एससी का, एसटी का कट ऑफ एससी के कट ऑफ से ऊपर जा रहा है। अब ये जाएगा कि नहीं जाएगा ये मैं श्योरिटी के साथ तो नहीं कह रहा हूँ, पर जो मेरे पास डाटा है, जो मेरा प्रेडिक्शन है, उसके हिसाब से तो एसटी का कट ऑफ एससी के कट ऑफ से ऊपर जा रहा है। Let's see कि फाइनल रिजल्ट में क्या आता है। अब मैं आपको वेरिएशन बताया, इसका मतलब ये नहीं कि एकदम से इसमें बहुत ज़्यादा चेंजेज होने वाले हैं, मोस्ट प्रॉब्ली इसके बीच में रहने वाला है। मैं चूँकि प्रेडिक्ट किया है तो कहूँगा तो यही, क्योंकि जितना भी वेरिएशन मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, जो भी चेंजेज मैंने डिस्कस कर रहा हूँ, और वो सब मैं इंक्लूड करके ही ये सारा कट ऑफ बनाया हुआ है। जो फीमेल का कट ऑफ है आपका, ये इसके बीच रहेगा मोस्ट प्रॉब्ली। ये भी मैं उसी गारंटी के साथ, मतलब उसी एक्सपेक्टेशन के साथ कह रहा हूँ जिस एक्सपेक्टेशन के साथ मैं मेल का कह रहा हूँ। फीमेल वाला ये जनरल फीमेल का कट ऑफ है। उसके बाद जो बाकी फीमेल का कट ऑफ है उसमें मैं बता नहीं सकता क्योंकि उसका डाटा है नहीं अपने पास। हाँ, एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर आपका कट ऑफ से, जो इसके पहले मैंने प्रेडिक्ट किया था कि थर्टी टू फिफ्टी मार्क्स ज़्यादा हैं तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगेन वहाँ पे भी वही प्रॉब्लम है कि एक लड़की ज़्यादा सेलेक्ट हुई तो कट ऑफ बीस नंबर नीचे चला जाएगा, एक लड़की कम सेलेक्ट हुई तो कट ऑफ पंद्रह बीस नंबर ऊपर चला जाएगा। तो इस तरीके का वेरिएशन वहाँ पे भी हो सकता है, इसलिए मैंने दिया नहीं, क्योंकि बहुत रैंडम प्रेडिक्ट कर दूंगा उसका कोई मतलब बनता नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे डैश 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 लिख दिया है। बाकी अगर हम टीएसपी की बात करें तो जो आपका अति पिछड़ा क्षेत्र है वहाँ पे भी ये मेरे हिसाब से ये प्रेडिक्शन जाता है, इन दोनों का भी जाता है। यहाँ पे थोड़ा सा वेरिएशन हो सकता है, यहाँ पे जो एसटी वाली सीट है उसका वेरिएशन हो सकता है, इसमें वेरिएशन के चांसेस कम हैं, इसमें वेरिएशन के चांसेस थोड़े बहुत हैं, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा चांसेस है वेरिएशन का। बट अगेन ये सारी चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ ये सब सोच समझ के मैंने इसमें इंक्लूड करने की कोशिश किया है। Let's see कि जब आपका फाइनल रिजल्ट आता है, मैं भी देखता हूँ जितना भी मैं प्रेडिक्शन करता हूँ जब उसका फाइनल रिजल्ट आता है तो देखता हूँ कि क्या हुआ, कितना कट ऑफ गया, कहाँ पे मुझे क्या लग रहा था और क्या हुआ, वो सारी चीज़ें मैं भी एनालाइज करता हूँ। तो उम्मीद करते हैं कि इसके आसपास रहेगा, अगर आप इसके आसपास हो तो होप्स हो कि आपका सिलेक्शन होना चाहिए। और एक्स आर्मी का कट ऑफ भी मैंने प्रेडिक्ट नहीं किया है, क्योंकि एक्स आर्मी में तो बहुत ज़्यादा वेरिएशन है। जो मेरे पास नंबर हैं किसी के दो सौ हैं तो दूसरा वाले नंबर के सीधे वन सिक्सटी फाइव हैं, किसी के वन फिफ्टी हैं, इस तरीके के मार्क्स हैं। तो वहाँ पे प्रेडिक्शन करना मतलब नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल जैसे है ना कि बहुत ज़्यादा वेरिएशन है। तो सॉरी आप लोगों का भी कट ऑफ मैं नहीं बता पा रहा हूँ। पिछली बार बहुत सारा कमेंट आया था कि एक्स आर्मी का भी आप ज़रूर बताना, पर माफ़ कीजिएगा आपकी सीटें बहुत ज़्यादा हैं और सीट से आधा भी डाटा मेरे पास नहीं है, जितना आपकी सीटें हैं उसका आधा डाटा भी मेरे पास नहीं है। और अगर ऐसा हुआ तो ऐसे चांसेस है कि शायद जितने लोग अपीयर हों उनका सबका सिलेक्शन हो जाए, जितने लोगों को बुलाया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ये भी हो सकता है। ये प्रेडिक्शन ये है मेरा आ, कि डाटा नहीं है इस वजह से, तो शायद है ही नहीं लोग, इस वजह से मेरे पास डाटा नहीं है। या तो ये भी हो सकता है कि हैं लोग, फॉर्म नहीं भरे हैं, दोनों चांसेज है। पर इसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि एक्स आर्मी या एक्स सर्विसमैन कम है वहाँ पे, तो चांसेज हैं कि अगर आपको डीवी के लिए बुलाया गया है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। फिर आप कहोगे कि डीवी के लिए तो थ्री टाइम बुलाया गया है, तो मुझे लगता है कि शायद एक्स आर्मी में या एक्स सर्विसमैन में थ्री टाइम लोग नहीं होंगे, मुझे ऐसा लगता है। क्योंकि अब वहाँ पे ये तो बताया नहीं गया है कि हर कैटेगरी का थ्री टाइम है ही हमारे पास, थ्री टाइम का तो रूल है, अब थ्री टाइम नहीं रहेंगे तो कहाँ से थ्री टाइम को बुलाया जाएगा। तो हो सकता है जितने मैक्सिमम मिले उतनों को उन्होंने बुलाया हो, कॉल कॉल किया हो, उतने लोगों को आया हो। तो मेरा प्रेडिक्शन ऐसा कहता है कि एक्स आर्मी में भी सिलेक्शन के पूरे पूरे चांसेज हैं अगर आपको डीबी में बुलाया गया है तो। अगर चेंजेज हो गए भी तो बहुत ज़्यादा चेंजेज नहीं होंगे, जो आपका कट ऑफ है उसके आसपास ही रहने वाला है कट ऑफ। तो ये मेरी बातें, मेरी एक्सप्लेनेशन, मेरा थॉट रहा। अब आप क्या सोचते हो इन सब पे, उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, ताकि बाकी लोगों को भी पता चलेगा कि हाँ, क्योंकि आप, मेरा तो मेरा एक्सपीरियंस है, मेरा जो आपसे डिस्कशन है, आप कई सारे ग्रुप में कई सारे चैनल को फॉलो करते होगे, तो वहाँ से थोड़ा आपके पास और आइडिया होगा। तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो कि किस कट ऑफ में आपको लगता है कि वेरिएशन हो सकता है और किस में लगता है कि ठीक ठाक है।
वैसे तो फाइनल पता तभी होगा जब रिजल्ट आएगा। तो this is the end of this video, thank you so much for watching this. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.